लोकसभा चुनाव 2024 का बिगुल बज गया है। निर्वाचन आयोग ने आज दोपहर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुनाव की तारीखों का ऐलान किया। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने बताया कि इस बार के लोकसभा चुनाव सात चरणों में कराए जाएँगे। उन्होंने यह भी बताया कि चुनाव को लेकर सभी तैयारियाँ पूरी हो गई हैं। इसके अलावा पोलिंग बूथों पर सख्त सुरक्षा व्यवस्था के इंतज़ाम किए गए हैं। 19 अप्रैल से शुरू होंगे इस बार के चुनाव। इस बार लोकसभा चुनाव सात चरणों में होंगे। चुनाव आयुक्त ने कहा कि इस बार 19 अप्रैल को लोकसभा चुनाव शुरू होंगे और 4 जून को नतीजे आएँगे। सातों चरण इस प्रकार होंगे। पहला चरण का 19 अप्रैल को होगा, वही दूसरा चरण 26 अप्रैल से शुरू होगा। आपको बताते चलें कि तीसरे चरण 7 मई से, चौथा चरण 13 मई, पांचवा चरण 20 मई, छठा चरण 25 मई, वही सातवां चरण 1 जून को होगा, जबकि नतीजे 4 जून को आ जाएँगे। आपको सबसे पहले यह चीज बता दें कि किस चरण में कितने राज्यों का चुनाव होगा। उसको पहले चरण की बात करें तो पहले चरण में 21 राज्यों के कुल 102 लोकसभा सीटों पर वोटिंग होगी। वही दूसरे फ़ेज़ की बात करें तो दूसरे फ़ेज़ में 13 राज्यों की नवासी सीटों पर चुनाव होगा, जबकि तीसरे में 12 राज्यों की उनचास सीटों पर, 10 राज्यों की छियानवे सीटों पर, 8 राज्यों की उनचास सीटों पर, वही सात राज्यों की संतावन सीटों पर, वही लास्ट में आठ राज्यों की संतावन सीटों पर वोटिंग होगी। चार राज्यों में विधानसभा चुनाव होंगे। आम चुनाव के साथ साथ चार राज्यों में विधानसभा चुनाव भी होंगे। आंध्र प्रदेश में तेरह मई को चुनाव होंगे, लेकिन सिक्किम और अरुणाचल में 19 मई को वोटिंग होगा। उड़ीसा में मतदान 13 मई से चार चरणों में होंगे, जबकि 26 विधानसभाओं में होंगे उपचुनाव। हरियाणा, हिमाचल, झारखंड और यूपी समेत 26 विधानसभा में उपचुनाव होंगे। इसकी जानकारी चुनाव आयुक्त ने दी है। इस बार संतानवे करोड़ वोटर्स वोट देने जा रहे हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने कहा कि देश में छियानवे पॉइंट आठ करोड़ वोटर्स हैं और 10 लाख से ज्यादा बूथ वोटिंग के लिए होंगे। राजीव कुमार ने बताया कि हमारे देश के चुनाव पर पूरी दुनिया की नजर होती है। उन्होंने यह भी कहा कि इस बार 1.8 करोड़ मतदाता पहली बार वोट करेंगे और कुल 21.5 करोड़ युवा वोटर्स होंगे। पुरुष मतदाताओं की संख्या 49.7 करोड़ होगी। बहरहाल आपको यह खबर कैसी लगी कमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दें। फिलहाल इतना ही, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।